दिग्रस तहसील में कोरोना के बढ़ते आकड़े न सिर्फ प्रशासन की बलकि आम जन जीवन की मुश्किले बढ़ाते नजर आ रहे हैं। बीते जनवरी माह से एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या घटने का नाम नहीं ले रही है। इसी कड़ी में 25 फरवरी को 41 और रविवार को हाताई दो पॉजिटिव रिपोर्ट्स के बाद तैसिल के कुल मरीजों की संख्या 187 हो चुकी है। गौर तलब है कि जिला परशासन और स्थानिय परशासन की और से रविवार को जारी पूर्णता कर्फ्यू को शहरवासियों का 100% परतिसाद मिला है। एक तरह से तैसिल में जारी कोरोना संक्रमन जी का जंजाल साबित हो रहा है। इस बारे में कोविट केर मैनेजर डॉक्तर अभय गोविनवार ने इन बीसियन से हुई बादचीत में जान करी दी है। लगातार बढ़ते जा रहे हैं कोरोना मरीजों की संख्या से शहर का कोविट केर सेंटर और नीजी अस्पताल भी मरीजों की भीड से पटे पड़े है। एक तरह से यह कहना गलत नहीं होगा के तैसिल में कोरोना का कम्यूनिटी स्प्रेड शुरू हो चुका है जो की चिंता की बात है। ही साइकल जगा थामवाईची असेल तरह आपला कॉरंटाइन जे सांगीत लामी सेल्फ कॉरंटाइन हे असन फार महत्वाचा है। यहाचाटी जए लोगडान अस्ते यहाचा खुग फायदा होता से जाला। यहाचाटी जगा थामवाईचा खुग फायदा होता सेल्फ कॉरंटाइन जे सांगीत लामी सेल्फ कॉरंटाइन जाला। यहाचा खुग फायदा होता सेल्फ कॉरंटाइन जे सांगीत लामी सेल्फ कॉरंटाइन जाला। यहाचा खुग फायदा होता सेल्फ कॉरंटाइन जाला। रविवायर की बंद को मिले प्रतिसाद और बढ़ते कोरोना आकड़ों के बाद स्थानिय प्रशासन द्वारा आंशिक लॉकडाउन की पहल से आगे कर्प्यू की मियाद बढ़ने की संभावना है। देखना होगा कि जिला प्रशासन प्रस्तावीत एक से छे मार्च तक लॉकडाउन को लेकर क्या फैसला करता है। BCN News के लिए दिगरत से जुबेर खान की रिपोर्ट